हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे किचन में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे व्रत में खाने के लिए इडली, जो कि बहुत ही टेस्टी है। मसाला इडली इसे हम कहते हैं। फ्रेंड्स, हम आज मसाला इडली बनाएँगे व्रत में खाने के लिए। तो इस तरीके से आप भी बनाइए और नौ दिन के नवरात्र में इसे ज़रूर खाइए फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी लगता है। तो चलिए रेडी करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने समा का चावल लिया, इसे हमने अच्छे से धुल के साफ़ कर लिया और फिर सुखा लिया है फ्रेंड्स। और एक कटोरी समा चावल है तो हाफ यहाँ पे हमने कप साबुदाना लिया। तो जितना चावल लेंगे उसके आधा हम साबुदाने का इस्तेमाल करेंगे और इसको हम डाल देंगे ग्राइंडर जार में और इसको पीस के हम पाउडर बना लेंगे फ्रेंड्स। तो इसे चलिए पहले हम फटाफट पीस लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने इसे पीस लिया और निकाल लेते हैं। अगर आप इसे धुले नहीं हैं तो इसे आप छान भी सकते हैं। अगर साफ़ अच्छे से नहीं किए हैं तो इसे छन्नी से छान दीजिए और अगर धुले हैं तो छानने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। और इसमें हम डाल देंगे दही। तो यहाँ पे देखिए हमने दो बड़े चम्मच दही डाला है। दही हमारी थोड़ी खट्टी है तो खट्टी दही का इस्तेमाल करिए तो बहुत ही अच्छा इसमें खमीर पैदा हो जाता है, मतलब कि खमीर हो जाता है और बहुत ही अच्छे से बनता है फिर हमारी जो इडली है। तो इसमें फ्रेंड्स हम थोड़ा-थोड़ा ना पानी डाल के एक इस अच्छा सा इसका बैटर बना के रेडी करेंगे। तो बैटर को ज़्यादा गाढ़ा या पतला नहीं करना है, मीडियम बैटर हमें बना के रेडी करना है। इसीलिए हम इसमें एक साथ पानी नहीं डालेंगे, इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी करके डालेंगे। एक साथ पानी डाल देंगे तो फिर बैटर पतला भी हो सकता है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा पानी को डालते रहिए और बस ऐसे बैटर को कंटिन्यू ऐसे मिलाते रहिए फ्रेंड्स। आप चाहें तो इसे तत्काल भी बना सकते हैं और अगर चाहें तो थोड़ी देर रेस्ट के लिए भी रख सकते हैं। इसमें हमने डाल दिया है थोड़ा सा सेंधा नमक, जिससे इडली में थोड़ा नमकीन लगने लगे। और बाकी तो हम मसाले डालेंगे ही, तो उसी हिसाब से हम पहले इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। तो बस देखिए इस तरीके से बैटर को हम कंटिन्यू चलाते जाएँगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी करके ऐड करते जाएँगे। जब आपको लगे कि बैटर परफेक्ट है तो बस इसे पानी डालना बंद कर देते हैं। देखिए बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। अब इसे ढक देंगे फ्रेंड्स हम कम से कम दो से तीन घंटे के लिए। बहुत ही अच्छा खमीर आ जाता है। तो ये देखिए तीन घंटे हो चुके हैं, आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसमें छोटे-छोटे बॉल जैसे दिख रहे हैं ना। तो हमने तीन घंटे के लिए इसे रख दिया था। और चलिए अब फटाफट इसकी हम इडली बना के फ्रेंड्स रेडी करते हैं। तो इडली बनाने से पहले हम उसके मसाले बनाएँगे, क्योंकि हम इडली मसाला बना रहे हैं। तो यहाँ पे एक पैन में हमने जीरा ले लिया है एक छोटा चम्मच, और यहाँ पे हमने कड़ी पत्ता ले लिया है फ्रेंड्स। और इसमें हम ऐड कर देंगे हरा मिर्च। तो यहाँ पे देखिए हमने हरा मिर्च भी डाल दिया है। और जैसे इसे थोड़ा सा हम भून लेंगे, चटका लेंगे मिर्चे को, तो इडली मसाला, मसाला इडली बनाएंगे। तो इसमें हम आलू की स्टफी बना के रेडी कर रहे हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे थोड़ा सा हम मिर्चे को सौटे कर लेंगे, फिर इसमें हम आलू को डाल देंगे। तो आप चाहें तो फ्रेंड्स आलू को पहले से मैश करके डाल सकते हैं या ऐसे इसे खड़े खड़े डाल दीजिए और इसे थोड़ा सा जैसे भुन जाए फिर हम इसे पलटे की मदद से मैश भी कर सकते हैं या मैसर ले लें, मैसर से इसमें मैश कर दीजिए। तो बस ये आलू बॉयल है, इसलिए हम इसमें पलटे से ऐसे दबाते जाएंगे।
तो बहुत ही अच्छे से ये मैश हो जाता है फ्रेंड्स। देखिए बिल्कुल अच्छे से मैश हो गया है। आप चाहें तो ऊपर से इसमें थोड़ा सा जीरा को भून के भी ऐड कर सकते हैं या फ़ौरन में ही साबुत जीरा को ऐड कर सकते हैं। हमने यहाँ पे साबुत जीरा ही इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स। और इसमें आप चाहें तो नींबू का रस भी डाल डाल सकते हैं अगर आपको खाना पसंद है तो। तो इसमें डाल दीजिए और ऊपर से डाल दीजिए इसमें भुना हुआ थोड़ा सा जीरा और ऊपर से हरा धनिया और इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक डाल दीजिए फ्रेंड्स। बस तो आपका ये मसाला तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमारा ये रेडी हो चुका है, कितने अच्छे से नीचे पकड़ रहा है। तो हम अच्छे से इसको देखिए भून लिए हैं। अब चलिए हम फटाफट इसे साइड में रखते हैं, ठंडा करते हैं और हम इडली बना बना के रेडी करते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए हमने इडली का बर्तन लिया है और इसमें नीचे थोड़ा सा हमने घी लगा दिया है फ्रेंड्स और ऊपर से हम थोड़ा सा बैटर को डाल देंगे, थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। और बीच में हम ना जो आलू बनाए थे उसकी टिक्की बना के और बीच में इस टिक्की को ऐड कर देंगे। तो ये बन के हमारा रेडी हो जाएगा। मसाला इडली बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, आप ज़रूर बनाइएगा इस तरीके से। और इसके ऊपर से भी हम थोड़ा थोड़ा बैटर डाल देंगे जिससे बहुत ही अच्छे से जो आलू है वो कवर हो जाए फ्रेंड्स। तो देखिए हमने इसमें डाल दिया है। तो ऐसे करके हम सारे इडली को स्टैंड में लगा लेंगे। तो जितने हमने बैटर बनाया था उसमें हमारा बहुत सारा इडली बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स, मात्र एक कटोरी में। तो यहाँ पे देखिए हम दूसरा वाला जो इसका स्टैंड है उसमें भी हम ऐसे सेम लगा लेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये इडली का रेसिपी अच्छा लगे ना तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मुझे लाइक सब्सक्राइब शेयर करना नहीं भूलिएगा। बेल आइकन तो ज़रूर प्रेस करिएगा फ्रेंड्स, ताकि मेरी जो भी नई वीडियो आए वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो देखिए हमने इडलियों को सेम ऐसे सारा रख लिया है और इसको अब हम रख देंगे गैस पे पकने के लिए। और जैसे ही पक जाएगा तो इसे ठंडा करके और इसे गर्मा गर्म हम सर्व करेंगे फ्रेंड्स। तो ठंडा हो जाएगा, मतलब ठंडा करने का मतलब ठंडा हो जाएगा तो निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इडली हमारी बन के रेडी हो चुकी है, हम आपको दिखा दे रहे हैं। इसमें हम कोई चीज़ पिंच करके देखेंगे, जब वो चिपकेगा नहीं तो समझ जाइए कि ये पक चुका है। तो ये देखिए बिल्कुल पक गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं और सर्व करते हैं चटनी के साथ। तो हमने मूंगफली, धनिया और हरी मिर्च की यहाँ पे चटनी बनाई है फ्रेंड्स। तो ऐसे बना के अब फटाफट आप खाइए या सर्व करिए। नवरातन का टाइम चल रहा है फ्रेंड्स, बहुत ही हेल्दी रहने वाले हैं आप अगर इस तरीके से बना के नवरातन में खाते हैं तो बिल्कुल नौ दिन के बाद आपको पता नहीं चलने वाला है कि आप नौ दिन के व्रत थे और आपको थोड़ी बहुत भी वीकनेस आई है। तो फटाफट ऐसे बना के खाइए, एकदम टेस्टी टेस्टी खाना। तो ये देखिए कितना परफेक्ट लग रहा है ना, और खाने में फ्रेंड्स ना वाकई बहुत ही टेस्टी लग रहा है। तो आप भी ज़रूर इस तरीके से बनाइएगा और चटनी के साथ तो इसका स्वाद बढ़ ही जाता है फ्रेंड्स। तो बस रेडी है हमारा ये मसाला वाला इडली। तो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स। और ये खाइए गरम गरम और घर वालों को भी खिलाइए और नौ दिन का व्रत का ना आनंद उठाइए फ्रेंड्स इडली के साथ। Thank you friends, thank you watching for my video.